हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं बना रही हूँ Chicken Spaghetti. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। यहाँ मैंने 300 ग्राम चिकन लिया है और उसमें मैंने शामिल कर दिया है एक चाय का चम्मच नमक, एक चाय का चम्मच कुटी हुई काली मिर्चें, एक चाय का चम्मच लीमू का रस, एक चाय का चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। और अब इन सब चीज़ों को एक दफ़ा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। यहाँ मैंने एक देगची ली है और उसमें दो से तीन लीटर मैंने पानी डाला है और उसमें शामिल कर देंगे दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और उसके साथ इसमें शामिल कर दूँगी दो चाय के चम्मच नमक। ये शामिल कर देंगे और इसको गर्म होने के लिए रख देंगे। देखिए पानी जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें शामिल कर देंगे 400 ग्राम Spaghetti. आपने इसको ऐसे ही छोड़ देना है, आपने बिल्कुल भी इसको तोड़ना नहीं है। ऐसे ही इसको शामिल करेंगे तो 30 से 40 सेकंड के बाद ये अच्छे से देगची में जो है ये सॉफ्ट होके चली जाएंगी। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आपने अब इसको 10 से 12 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे कुक करना है। और ये देख सकते हैं जो हमारी Spaghetti ये अच्छे से कुक हो चुकी है। अब इसका पानी मैं जो है वो ड्रेन करूँगी। तो ये देख सकते हैं ड्रेन कर चुका है। अब इस पर डालूँगी मैं ठंडा पानी ताकि इसकी कुकिंग भी स्टॉप हो जाए और इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी ताकि ये आपस में चिपके नहीं। तो इसको मिक्स करेंगे इस तरह से और इसको एक साइड पे रख देंगे। इसके बाद मैंने ले लिया है एक पैन और पैन में मैं शामिल करूँगी चार टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। आप तिल का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हो। और उसमें मैं शामिल कर दूँगी एक खाने का चम्मच चॉप किया हुआ गार्लिक। तो आपने लहसुन को जो है वो 20 सेकंड के लिए अच्छे से सौते करना है ताकि उसकी जो खुशबू है वो अच्छे से आना शुरू हो जाए। तो ये देख सकते हैं 20 सेकंड हो चुके हैं, गार्लिक जो है वो उसकी बहुत अच्छी खुशबू आना शुरू हो गई है। तो अब इसमें शामिल कर देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। मैंने 300 ग्राम बोनलेस चिकन लिया था, उसको शामिल कर दिया है और इसको पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पे मैं कुक करूँगी। या फिर आपने तब तक इसको कुक करना है जब तक कि इसका कलर चेंज हो जाए। ओवर कुक आपने बिल्कुल भी नहीं इसको करना, नहीं तो ये हार्ड हो जाएगा। अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी नमक आधा चाय का चम्मच, आधा चाय का चम्मच इसमें शामिल करूँगी कुटी हुई काली मिर्चें।
और इसके साथ इसमें मैं शामिल कर दूँगी कुटी हुई लाल मिर्च आधा चाय का चम्मच। एक से दो चॉप की हुई हरी मिर्चें, ये ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहो तो इसमें शामिल कर सकते हो। तीन खाने के चम्मच सिरका, तीन खाने के चम्मच सोया सॉस। इन सबको एक दफ़ा से मिक्स कर लेंगे। नमक जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल कीजिएगा, क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है। अब मैं टोमेटो केचप डाल रही हूँ तीन खाने के चम्मच।
फ्रेंड्स, केचप जो है वो लाजमी शामिल कीजिएगा, इससे SpaghettiTasty में जो है वो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
और इसके साथ इसमें मैं शामिल कर दूँगी आधा कप स्लाइस की हुई प्याज और आधा कप इसमें शामिल कर दूँगी मटर। ये बॉयल मटर हैं, ये ऑप्शनल अगर आप शामिल करना चाहते हो तो शामिल करें, वरना आप ये स्किप कर सकते हो। अब इसकी आंच जो है वो चूल्हे की वो मैं हाई कर दूँगी और इसको मैं एक मिनट के लिए कुक कर दूँगी। और इसमें अब मैं शामिल कर दूँगी एक कप बंद गोभी। इसको डाल के थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। आंच जो है वो आपकी हाई होनी चाहिए। और अब मैंने एक कप गाजर ली है और आधा कप शिमला मिर्च, इनको भी मैंने बा-, बारीक जो है वो जूलियन कट या श्रेडेड कर लिया है। और इसको मैं अब अच्छे से मिक्स करूँगी दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे ही।
तो फ्रेंड्स, फ्लेम आपकी हाई होनी चाहिए, नहीं तो ये अपना पानी छोड़ देंगे।
और उसके बाद इसमें शामिल कर दूँगी दो टमाटर स्लाइस किए हुए और इसको भी मैं डाल के एक दफ़ा मिक्स कर लूँगी। और अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी SpaghettiTasty। ये बॉईल की हुई SpaghettiTasty है, ये अब आहिस्ता आहिस्ता से इसमें शामिल कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, काइंडली वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो अब इसको दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे मैं कुक करूँगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप दो स्पून्स के साथ भी कर सकते हो। तो ये देख सकते हैं ये तैयार है, मैंने बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब इसको मैं डिश आउट करूँगी। तो ये रही बहुत ही tasty chicken SpaghettiTasty। I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। ऊपर जो है मैंने हरा प्याज जो है उसका ग्रीन पार्ट मैंने ऊपर मैंने गार्निश कर दिया है। आप ये डाल के और सर्व करो। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।